Hi everyone, welcome back to Mister Smart Technical. अगर आपको भी flipkart से क्रेडिट कार्ड ईएमआई पे कोई सामान लेना है या फिर कोई Smartphone लेना है तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि कैसे आपको ऑर्डर करना है, साथ ही में कितना आपको चार्ज देना है। साथ ही में बहुत बार डील चलती है तो बहुत सारे क्रेडिट कार्ड पे यहाँ पे डिस्काउंट ऑफर चलता है तो उसका कैसे लाभ उठाना है। और एक चीज़ और यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ, बहुत सारे यूजर्स के मन में ये डाउट होता है कि हम क्रेडिट कार्ड से कोई सामान लेंगे तो उसमें बहुत सारा चार्ज लगेगा, तो कोई हिडन चार्ज भी यहाँ पे लगने वाला है क्या, या फिर जो चार्ज होंगे वो हमारे सामने होंगे, तो वो भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आज का ये वीडियो बड़ा ही हेल्पफुल हो सकता है, अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हो तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखना और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना। साथ ही में अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट जब भी कोई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, कंप्लीट यहाँ पे जान लेते हैं। सो गाइस, मेरे को पता है आपको भी जानना है कि आप क्रेडिट कार्ड से ईएमआई पे सामान कैसे ले सकते हो flipkart से, तो आपको हमारा Telegram channel भी जरूर से ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो एकदम सस्ते प्राइस में यहाँ पे आ रखे होते हैं, चाहे अमेजोन हो चाहे फ्लिपकार्ट हो या फिर कोई अदर शॉपिंग साइट हो। तो आप हमारे Telegram channel पर होगे तो आपको इस चीज़ का फ़ायदा हो जाएगा। बहुत सारे कैशबैक ऑफर चलते रहते हैं, उसका अपडेट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और चैनल के अबाउट में मिल जाएगा। सो गाइस, मैंने फ्लिपकार्ट की ऐप को ओपन कर लिया है और ऑलरेडी मैंने एक फ़ोन यहाँ पे ऑर्डर कर रखा है जो कि मैंने क्रेडिट कार्ड ईएमआई से ही ऑर्डर किया था। तो मैंने सोचा एक वीडियो बना के भी शेयर किया जाए ताकि और यूजर को भी पता चल सके, क्योंकि मैंने ऑर्डर किया तब तक मेरे को भी पता नहीं था कि कैसे ऑर्डर करते हैं, क्या हिडन चार्जेस लगने वाले हैं, जो चार्जेस होंगे वो हमारे सामने होंगे क्या। तो स्टेप बाय स्टेप हम यहाँ पर जानने वाले हैं। अगर आपको भी फ्यूचर में कभी कुछ ऑर्डर करना है ई पे तो क्या हमारा बेनिफिट हो सकता है या फिर हमें जो कि हम नॉर्मल यहाँ पर ऑर्डर करते हैं उससे ज़्यादा यहाँ पर नुकसान होगा, वो भी हम यहाँ पर जानेंगे। तो अगर आप फ्लिपकार्ट की पे लेटर सर्विस एक्टिवेट नहीं कर रखे हो तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के बता रखा है और फ्लिपकार्ट पे लेटर से भी आप ईएमआई पे सामान ले सकते हो, उसका आपको नेक्स्ट में वीडियो मिल जाएगा कि फ्लिपकार्ट पे लेटर से आप ईएमआई में कोई सामान कैसे ले सकते हो। इस वीडियो में हम क्रेडिट कार्ड से जानेंगे कि क्रेडिट कार्ड ईएमआई पर सामान कैसे ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें कोई प्रोडक्ट चूज करना है जिसे हम ईएमआई पर लेंगे। और बता दूं, ईएमआई पे कोई भी सामान लेते हो तो मिनिमम तीन हज़ार रुपये का होना चाहिए। हो सकता है आगे कोई इसका रेट कम ज़्यादा हो जाएगा, बट फिलहाल यहाँ पे तीन हज़ार मिनिमम होगा तभी आप ईएमआई पे ले सकते हो, इससे ज़्यादा का ही कोई सामान। तो हम कोई भी यहाँ पे Smartphone ले लेते हैं, एक बार इसी को ले लेते हैं। जैसा कि आपको जो भी प्रोडक्ट या फिर जो भी Smartphone ऑर्डर करना है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आप देख सकते हो मैंने एक बार एक Smartphone यहाँ पे ले लिया है और ये मेरे को मंगवाना है ईएमआई पे। साथ में ये भी चेक करना है कि इस पर कोई क्रेडिट कार्ड का यहाँ पे ऑफर भी चल रखा है क्या, डिस्काउंट ऑफर भी चल रखा है क्या, तो उसे भी कैसे क्लेम करना है। तो आप देख सकते हो अगर अगर हमारे पास सिटी बैंक का क्रेडिट या डेबिट कार्ड होगा तो हमें टेन परसेंट का यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा।
तो मेरे पास सिटी बैंक का क्रेडिट कार्ड नहीं है, आईसीआईसीआई बैंक का है, तो हमारे कार्ड पे तो ये ऑफर है नहीं। अगर आपके पास सिटी बैंक का क्रेडिट कार्ड होगा तो जब आप इसे ऑर्डर करोगे तो एंड में आपको जो अमाउंट डिस्काउंट होना होगा वो वहाँ पे आपको दिखा देगा, ना कि आपको अप्लाई करना है, ऑटोमेटिक वहाँ पे डिस्काउंट हो जाएगा। जैसा कि मैंने एक Smartphone पहले यहाँ पे ऑर्डर किया था जिसका प्राइस यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये था, बट वो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड की वजह से मेरे को यहाँ पे बीस हज़ार कुछ में ही यहाँ पे मिल गया था। मैं आपको दिखा दूँ, जो कि रियलमी जी टी मास्टर एडिशन ये Smartphone है, जिसमें आप देख सकते हो बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का यहाँ पे पड़ा है। इसमें मेरे को पाँच हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिला था और अभी भी आप इसका प्राइस देख सकते हो जो कि पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। और अभी इसके ऊपर कोई डिस्काउंट ऑफर नहीं है सिवाय सिटी बैंक क्रेडिट कार्ड के, जिसमें भी टेन परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट है। अब हम देख लेते हैं कि इस Smartphone को अगर हम क्रेडिट कार्ड ईएमआई पे लेते हैं तो हमें क्या-क्या चार्ज देना होगा। तो सबसे पहले तो हम व्यू प्लान पे करके देख ही लेते हैं कि कितने रुपए का हमें ईएमआई देना होगा। बाद में हम ये भी देखेंगे अदर कोई चार्जेस भी यहाँ पे देना होता है क्या। तो व्यू प्लान पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले ऊपर ही ऊपर यहाँ पे Flipkart pay later EMI का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो फ्लिपकार्ट पे लेटर ईएमआई का यहाँ पे ऑप्शन मिल रखा है, तो इस पर क्लिक करके भी आप देख सकते हो। जो कि फ्लिपकार्ट पे लेटर का ईएमआई है वो ज़्यादा इंटरेस्ट हमें यहाँ पे देना होता है, जिसमें आप देख सकते हो अगर आप तीन महीने का करते हो तो आपको इतने का ईएमआई देना होगा पर महीने, टोटल आपको कॉस्ट लगेगा जो कि Smartphone का प्राइस है वो टोटल आपको इतने का पड़ने वाला है। अगर आप छः महीने का लेते हो तो एक महीने का ई ये है और यहाँ पे टोटल कॉस्ट आपको इतना पड़ेगा। तो हमें पे लेटर से नहीं लेना है, मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो एक बार इससे चेक कर लेते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो तीन महीने का ईएमआई होके इतना पड़ गया, साथ में छः का नौ का आप इस प्रकार देख सकते हो। तो आपको देख ही लेना है कि किस हिसाब से आपको लेना है, कितने महीने की ईएमआई के साथ लेना है, वो आपको यहाँ से देख लेना है, फिर वापस बैक आना है। अगर आप यहाँ से नहीं देखते हो तो एंड में आप ऑर्डर करोगे तब भी आपको दिखा दिया जाएगा। तो हम बाय now पे क्लिक करते हैं। जैसे बाय now पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है कि कौन से एड्रेस पे हमें इस फ़ोन को मंगवाना है। तो मैं यहाँ पे मेरा एड्रेस सेलेक्ट कर लेता हूँ। जो Smartphone मैंने पहले सेलेक्ट कर रखा था वो हमारे एड्रेस पे अवेलेबल नहीं था, तो मैंने यहाँ पे दूसरा ले लिया है। तो इस पर बाय now पे क्लिक करते हैं। जैसे बाय now पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ यहाँ पे ऑप्शन ओपन होंगे। तो यहाँ पे तो आप देख सकते हो, पहला तो है फ्लिपकार्ट का जो मोबाइल प्रोटेक्शन प्लान है। अगर आपको ये डर है कि हमारा फ़ोन कहीं गिर के फूट जाएगा या फिर कोई प्रॉब्लम हो जाएगी तो आप इसको ले सकते हो, अदरवाइज इसे भी नहीं लेना है। या फिर अगर आपको बैक कवर या ग्लास चाहिए तो आप इन्हें भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको कोई ऐड चाहिए तो आप ऐड करके यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो, अदरवाइज आपको कोई भी नहीं चाहिए तो स्किप एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पेज पे क्लिक करोगे तो हमारा एड्रेस यहाँ पे दिखा देगा। नीचे चलोगे तो आप देख सकते हो इसके साइड इसके साथ यहाँ पे दो चीज़ें फ्री आती हैं। पहले तो जेपे वॉलेट कैशबैक का यहाँ पे ये ऑफर आता है जिसका आपको कोई चार्ज नहीं देना होता है। चाहे सौ रुपये का वाउचर आपको यहाँ पे मिलेगा। नीचे आप देख सकते हो गाना का जो प्लस सब्सक्रिप्शन प्लान है छः महीने का, वो भी आपको इस फ़ोन के साथ फ्री में मिल जाता है। नीचे आप चलोगे टोटल इसका प्राइस दिखा रखा है, डिस्काउंट यहाँ पे दिखा रखा है जो कि ऑटोमेटिक यहाँ पे कुछ डिस्काउंट मिलता है वही दिखा रखा है। जो क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट है वो आपको नेक्स्ट पेज में मिलेगा। डिलीवरी चार्ज इस पे नहीं है। टोटल अमाउंट आप देख सकते हो सत्तासी सौ निन्यानवे रुपये हमें यहाँ पे देने हैं। तो कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे पेमेंट पेज पे हम यहाँ पे आ जाएंगे। तो अब हमें देखना है कि क्या डिस्काउंट है या फिर क्या डिस्काउंट नहीं है।
तो नीचे आप देख सकते हो मेरा आईसीआईसीआई बैंक का जो क्रेडिट कार्ड है उसके ऊपर एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट है, मतलब सत्तासी सौ निन्यानवे रुपये का हमारा फ़ोन था, अब सतहत्तर सौ निन्यानवे रुपये हमें यहाँ पे पे करना है। साथ ही में हमें इसे ईएमआई पे लेना है। अब आप देख सकते हो हमें ये फ़ोन लेना है ईएमआई पे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे नीचे जाना होगा, ईएमआई आगे इजी इंस्टॉलमेंट लिखा है, इस पर क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे जो हमारा क्रेडिट कार्ड का यहाँ पे डिस्काउंट था एक हज़ार रुपये वो एक बार हट गया है, बट मैं आगे आपको दिखाऊंगा कि डिस्काउंट कैसे मिलेगा। कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज पर हम यहाँ पे आ जाएंगे। अब आपके पास कौन से बैंक का क्रेडिट कार्ड है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो आईसीआईसीआई बैंक में यहाँ पे एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट है और ईएमआई के प्लान यहाँ पे दिखा रखे हैं। जैसे यहाँ पे छब्बीस सौ सत्तावन रुपये दिखा रखा है, तीन महीने का ईएमआई है, एक हज़ार का डिस्काउंट भी हमें यहाँ पे मिलेगा। साथ ही में इस पर इंटरेस्ट रेट भी आप देख सकते हो बारह पॉइंट निन्यानवे परसेंट लगेगा। साथ ही में ये छः महीने का देख सकते हो, साथ ही में यहाँ पे नौ महीने का ईएमआई भी देख सकते हो। तो आपको जो भी प्लान चाहिए वो आपको सिलेक्ट कर लेना है, या फिर आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हो कि ये वाला प्लान हम लेते हैं तो हमें टोटल कितना देना होता है। और एक बात और बता दूं, यहाँ पे अगर आपके क्रेडिट कार्ड पे कोई अदर से अलग से चार्ज नहीं लगता है, जो चार्ज लगता है वो आपको यहाँ पे दिखा दिया जाता है। और जैसे अमेजोन में हम करते हैं तो वहाँ पे ऊपर दिखा दिया जाता है कि निन्यानवे रुपये या फिर एक सौ निन्यानवे रुपये आपको जो क्रेडिट कार्ड के ऊपर चार्ज लगेगा वो बैंक की तरफ से लगेगा, वो भी आपको यहाँ पे दिखा दिया जाता है। बट इस वाले में कोई भी चार्ज नहीं है, तो हम यहाँ पे ये वाला प्लान सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे टोटल हमें यहाँ पे बता दिया जाता है कि कितना इंटरेस्ट लगेगा, कितना यहाँ पे जो डिस्काउंट है वो मिल रहा है। अब आप देख सकते हो डिस्काउंट होने के बाद जितना भी अमाउंट बचा है वो आपके क्रेडिट कार्ड से डेबिट हो जाएगा और वो ब्लॉक कर दिया जाएगा और आठ दिन का टाइम लगेगा, जो कि जो भी अमाउंट है उसको ईएमआई में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। और नीचे आपको ये भी बता रखा है कि ईएमआई आपको इस प्रकार पे करना है, जितने रुपए का यहाँ पे ईएमआई है पर ईएमआई वो यहाँ पे दिखा रखा है। यहाँ पे इंटरेस्ट है वो भी यहाँ पे ऐड कर दिया जाता है और जो अमाउंट एक बार कटता है वो बिना इंटरेस्ट के कटता है। और आप ईएमआई को कैलकुलेट करके देख लेना, थोड़ा सा अमाउंट यहाँ पे ज़्यादा होगा। तो अगर आपको ये परचेज करना है तो आपको अपने क्रेडिट कार्ड का सीवीवी नंबर डाल के और यहाँ पे इस पेज पे आने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कार्ड में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के आपको पेमेंट कर देना है। तो जितना अमाउंट आपका डिस्काउंट हो गया, जितना अमाउंट बचा है वो अमाउंट आपके क्रेडिट कार्ड से डेबिट हो जाएगा और समथिंग आठ दिन का टाइम लगेगा। आठ दिन के अंदर जो अमाउंट है उसको ईएमआई में कन्वर्ट कर दिया जाएगा और जो अमाउंट है वो वापस रिफंड कर दिया जाएगा। और नेक्स्ट जब भी आपका बिल जनरेट होगा उस बिल में जो यहाँ पे ईएमआई कटना है आपका एक महीने का, वो ईएमआई यहाँ पे बिल में ऐड होके आ जाता है, जो कि आप ये ट्रांजेक्शन करने के बाद फर्स्ट बार जब भी बिल जनरेट होगा उसमें ऐड होके आएगा, तो उसके बाद आपको पेमेंट करना है। और बता दूं इसके अलावा आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होगा, जो भी चार्ज होंगे वो आपके सामने होंगे, कोई भी हिडन चार्ज आपको यहाँ पे नहीं देना होगा। तो आप इस प्रकार ऑर्डर कर सकते हो। सो गाइज, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया कि आप flipkart से क्रेडिट कार्ड ईएमआई पे कोई सामान कैसे ले सकते हो, चाहे Smartphone हो चाहे कोई अदर अप्लायंस हो, डिस्काउंट कैसे ले सकते हो या फिर जो चार्जेज है वो कैसे लगते हैं। तो कंप्लीट मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है। अगर आपने वीडियो एंड तक देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा। उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर से लाइक करना, साथ में से अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करना।
अगर आपको हमसे कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हो, फिर मेरे को टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। दोनों का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और चैनल के अबाउट में मिल जाएगा। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट जब भी कोई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।